नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका smart money Gyan YouTube channel में। आज हम बात करेंगे SBI mutual fund के एक शानदार स्कीम के बारे में, जहां हम SIP के थ्रू हर महीने थोड़ा-थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं SBI mutual fund के उस स्कीम के बारे में और उसके बाद हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे आप एक हजार रुपये की मंथली SIP करके तेरह करोड़ बयालीस लाख रुपए तक का फंड तैयार कर सकते हैं। इस स्कीम का नाम है SBI small cap fund direct plan. जैसा कि नाम से ही पता चल जाता है कि यह एक smallcap fund है जो छोटी साइज की कंपनियों में पैसे इन्वेस्ट करता है। जब से यह स्कीम स्टार्ट हुई है, यानी जनवरी 2013 से लेकर अब तक इस स्कीम ने काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। अगर किसी ने इस फंड में 9 साल पहले एक हजार रुपए की मंथली SIP स्टार्ट की होती तो वह आज तीन लाख इक्यावन हजार पाँच सौ रुपये हो गए होते। इसलिए अगर आप हर महीने थोड़ा-थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके लॉन्ग टर्म में एक बड़ा फंड तैयार करने के बारे में सोच रहे हैं तो यह स्कीम आपके लिए एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकती है। लेकिन दोस्तों, smallcap mutual funds में बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, इसलिए इन फंड्स में आपको अपनी रिस्क प्रोफाइल देखकर ही निवेश करना चाहिए। दोस्तों, बात करें अगर इसके फंड साइज की तो इसका फंड साइज 15,335 करोड़ का है। बात करें इस फंड के एसेट एलोकेशन की तो इक्विटी में चौरानवे दशमलव पाँच सात परसेंट और अदर्स में पाँच दशमलव चार तीन परसेंट है। बात करें यहाँ पर मार्केट कैप एलोकेशन की तो लार्ज कैप में दो दशमलव पाँच छह परसेंट, मिड कैप में चवालीस दशमलव आठ आठ परसेंट, स्मॉल कैप में पचास दशमलव एक एक परसेंट, अदर्स में दो दशमलव चार पाँच परसेंट, यानी सबसे ज्यादा पैसा स्मॉल कैप में लगा हुआ है। अगर हम बात करें इसके सेक्टर एलोकेशन की तो सर्विसेज में सत्रह दशमलव छह परसेंट, कंज्यूमर में तेरह दशमलव नौ सात परसेंट, कैपिटल गुड्स में तेरह दशमलव नौ छह परसेंट, मेटल्स में आठ दशमलव शून्य नौ परसेंट, फाइनेंशियल में सात दशमलव तीन छह परसेंट, अदर्स में अड़तीस दशमलव नौ छह परसेंट लगा हुआ है। दोस्तों, अगर बात करें इस फंड की होल्डिंग्स की तो इस फंड की टॉप होल्डिंग्स है।
Blue Star, Lemon Tree Hotels, Vedant Fashion, LG Equipments, Triveni Turbine, Fine Organic, V Guard, Carborundum Universal, Sheela Foam, Timken India है। इस स्कीम के फंड मैनेजर हैं आर श्रीनिवासन, जो नवंबर 2013 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों, अगर हम स्कीम के रिटर्न की बात करें तो इस स्कीम का ऑल टाइम रिटर्न 25.67% का है और इस स्कीम का 5 साल का सीएजीआर 13.32% का है। अगर हम पिछले 3 साल का रिटर्न देखें तो पिछले 3 साल में इस स्कीम ने 29.19% रिटर्न दिया है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है 7.4% का। इस फंड में अभी केवल SIP के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट पाँच सौ रुपये महीना और मैक्सिमम पच्चीस हजार रुपये SIP कर सकते हैं। इस फंड का एक्सपेंस रेशियो शून्य दशमलव सात दो परसेंट है। यदि एक साल से पहले पैसे निकालेंगे तो एग्जिट लोड एक परसेंट है और एक साल के बाद निकालने पर एग्जिट लोड नहीं है। इस फंड का स्टैंडर्ड डिविएशन तेईस दशमलव पाँच छह है एवं बीटा शून्य दशमलव सात छह है, जो कैटेगरी एवरेज से कम है, जो कम वोलेटिलिटी को दर्शाता है। शार्प रेशियो एक दशमलव शून्य पाँच है एवं ट्रेनोर रेशियो बत्तीस दशमलव तीन तीन है और अल्फा पाँच दशमलव आठ शून्य है, जो कैटेगरी एवरेज से ज्यादा है, जो बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स को दर्शाता है। यह तो बात हुई स्कीम की डिटेल्स की। आगे इस वीडियो में हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर आप इस स्कीम में एक हजार रुपये महीना से SIP शुरू करते हैं तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा। यहाँ पर हमने रिटर्न माना है 25% का, जो कि इस स्कीम के ऑल टाइम रिटर्न के बराबर है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि mutual fund में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती है। यहाँ पर हम 25% का रिटर्न सिर्फ कैलकुलेशंस के लिए मानकर चल रहे हैं और आने वाले टाइम में यह 25% से कम या ज्यादा हो सकता है। अगर आप इस SIP को 5 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 25% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वह होगा इक्यावन हजार आठ सौ बीस रुपये का। साठ हजार रुपये आप इसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे और टोटल वैल्यू जो होगी वह एक लाख ग्यारह हजार आठ सौ बीस रुपये की होगी। अगर आप SIP को 10 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 25% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वह होगा तीन लाख तैंतीस हजार रुपए का।
आपका इन्वेस्टमेंट होगा एक लाख बीस हजार रुपए का और टोटल वैल्यू जो होगी वह चार लाख तिरपन हजार रुपए की होगी। अगर आप SIP को 20 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 25% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वह होगा चवालीस लाख बत्तीस हजार छह सौ रुपए का। आपका इन्वेस्टमेंट होगा दो लाख चालीस हजार रुपए का और टोटल वैल्यू जो होगी वह छियालीस लाख बत्तीस हजार छह सौ रुपए की होगी। अगर आप SIP को 30 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 25% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वह होगा चार करोड़ छत्तीस लाख रुपए का। आपका इन्वेस्टमेंट होगा तीन लाख साठ हजार रुपए का और टोटल वैल्यू जो होगी वह चार करोड़ उनतालीस लाख सत्तर हजार रुपए की होगी। अगर आप SIP को 35 साल जारी रखते हैं और इस पर रिटर्न मिल जाता है 25% का, तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा वह होगा तेरह करोड़ अड़तीस लाख अठहत्तर हजार रुपए का।
आपका इन्वेस्टमेंट होगा चार लाख बीस हजार रुपए का।
और टोटल वैल्यू जो होगी वह तेरह करोड़ बयालीस लाख अट्ठानवे हजार रुपए की होगी। इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर एक हजार रुपए महीना से SIP शुरू करके 35 साल में
चार लाख बीस हजार रुपए जमा करके तेरह करोड़ बयालीस लाख तक का फंड तैयार कर सकते हैं।
अगर आप सोचते हैं कि 25% का रिटर्न मिलना मुश्किल है, तो हम यहाँ पर 22%, 20% और 18% के रिटर्न से भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। अगर इस SIP पर रिटर्न मिलता है 22% का, तो यहाँ पर टोटल वैल्यू जो होगी 35 साल के बाद वह छह करोड़ बयालीस लाख रुपए की होगी। वहीं पर अगर SIP पर 20% का रिटर्न मिलता है, तो यहाँ पर टोटल वैल्यू जो होगी 35 साल के बाद वह तीन करोड़ बानवे लाख रुपए की होगी। और अगर SIP पर सिर्फ 18% का रिटर्न मिलता है, तो यहाँ पर टोटल वैल्यू जो होगी 35 साल के बाद वह दो करोड़ उनतालीस लाख रुपए की होगी। दोस्तों, आप अपने इन्वेस्टमेंट होराइजन के हिसाब से इस टाइम पीरियड को कम या ज्यादा करके इसे अपने आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। आपको यह प्लान कैसा लगा और इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में आपकी क्या राय है, इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।